सिक्षा में व्यवयसाई करन पर रोक लगाने सही तिकुद साथ सुतरी मांगों को लेकर अखिल भारते विद्याथी परिशत के सदस्यों ने गुरुवार को BSA कारेले के परिशत में बिरोत परदर्सन किया इस दोरां परिशत के लोगों ने जमकर नारे बाजी की और BSA प्रतिनीदी को अपनी मांग संबने गया पन सौपा परिशत के सदस्यों का कहना है कि सरकारी वा अर्द सरकारी सिक्षन संस्थानों में सिक्षन कारे करने वाले सिक्षकों दोरा चलाई जा रही अवैद रूप से कोचिन सेंटरों में लोगों से मनमानी धनोगाही की जा रही है जिसे परिशन काफी परिशान है परिशत के सदोसों ने सिक्षा के नाम पर धन उगाही कर रहे संस्थानों को ततकाल बन किये जाने की मांगी है गोरकू न्यूस सन्वादाता से बात करते हुए परिशत के महानगर मंतरी नौनिस शर्माने कहा करने वाले सिच्च को द्वारा चलाई जा रही अवैद रूप से कोचिंग सेंटर बंद कर उनके खिलाब कराई की जाए सब्सक्राइब है जिने में चलरह सरकारी नर्ण सरकारी सभी पब्लिक इंटर-काले वह सहिचिक अस्तर को पर सुईखारा जाए इस अभी आठफ आइंड आचार जिते सीखार ही संबन्थ में जिसके उत् Pacific दोस्तनव उखाए जाए झाल से जिये चाल तर्ण पद जिन्दाबार जिन्दाबार ень दर्ण पद जिन्दाबार जिन्दाबार जिन्दाबे भणद पकड़ाक़ यह तक बाद करोडिए इस गभारति विद्ध्यारती परिश्ट अपने स्थाप्ना काल से ही सिक्षा छेत्र में जो कमिया है जो सुधार आवश्यक है निश्चीत रूप से उसके लिए हमेशा संहर्शत रहती है और समय समय पर अपनी आवाज बुलंद करती रहती है इसी प्रकार से हम वर्सों से देखते आ रहा हैं कि जिस प्रकार से सरकारी संस्थानों का मतलब इंटर कालेज हो या मादमी के स्कूल हो कितनी बदहाल इस्तिती में है उसी को लेके विद्यारती परशद यहां पर अपने आवाज को उठाने आई है कि उसमें सुधार किया जाए बदहाल जो बिल्डिंग है सरकारी विद्यालों के वहाँ पर जो सिछकों की कमी है विद्यालतियों की कमी है कहीं कहीं सिछकों कमी है उसको दूर किया जाए, साथ ही जो स्कूल गुरगपुर महानगर में अभी भी मनमानी फीस वसूली करते हैं, ड्रेस के नाम पे, किताब कॉपी के नाम पे उसको लेकर विद्यारती परश्द यहां पे आंदूलन करने आई है, और अभी जिल्या विद्याले निरक्चक को ग् अपन देकर यहां आई है,